SAHARSA के सौर बाजार प्रखंड क्षेत्र में सिरहा घाट पर अब तक कई जानें जा चुकी हैं, लेकिन फिर भी इस नदी को अब तक पुल नसीब नहीं हो पाया है। बताते चले कि इस नदी के रास्ते दर्जनों गांव जुड़े हुए हैं और एकमात्र इसका रास्ता है नदी को पार करना। इसके पूर्व में नदी को पार करते वक्त कई लोगों की जान भी जा चुकी है। इस नदी को रोजाना लगभग 500 लोग पार करते हैं। इस मामले को लेकर स्थानीय व्यापार मंडल अध्यक्ष जसवंत कुमार ने बताया कि इस पुल को लेकर सरकार को आवेदन दिया गया, लेकिन सौतेला व्यवहार करते हुए काम के बदले सिर्फ आश्वासन ही दिया जाता है।
ये बरसों से यहाँ मांग उठते रहा है। यह पुल जो है बहुत जन उपयोगी पुल है। अभी तो कुछ पानी कम है, अधिक पानी रहने के भी समय में यहाँ पर रोज 500 आदमी टपते रहता है। इस पुल के लिए संघर्ष होते रहा, बहुत बार नेता लोग आए, आश्वासन दिए, पब्लिक भी जान गई जब होगा, नापी जोखी भी हुआ, लेकिन उसके बाद भी यह पुल नहीं बन पाया।
पूर्वी चंपारण जिले के बेतिया के मझौलिया प्रखंड के महोदीपुर गांव पंचायत के वार्ड नंबर पांच में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब अचानक से ग्रामीण की नजर एक सात फीट के अजगर पर पड़ी। आनन फानन में ग्रामीणों के सहयोग से उसे पकड़कर पुलिस को इसकी सूचना दी गई, जहां पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए अजगर मिलने की सूचना वन विभाग को दे दी है।